हेलो फ्रेंड्स, तो how to get brand points, इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि ब्रांड पॉइंट कैसे मिलेगा और ब्रांड पॉइंट से आपको ये सारे बंडल्स कैसे मिलेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। पहले मैं आपको बता देता हूं ये सेक्शन कहां से खुलता है, बहुत से बंदे नहीं जानते हैं जो नए अभी खेलना शुरू किए हैं। तो ये सेक्शन आपका खुलेगा लैब में से, आपको लैब पे क्लिक करना है, उसके बाद ट्रेंड प्लस में जाना है और यहाँ पर आपको छः ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आप किसी भी ऑप्शन में जा सकते हो। यहाँ से मान लो किसी ऑप्शन में गए तो यहाँ पे आपको बहुत सारे बंडल दिखा रहे हैं और हर जगह अलग-अलग चीज़ आपको दिखाएगी और हर सेक्शन में आपको अलग ब्रांड पॉइंट जमा करना होता है। और ब्रांड पॉइंट से क्या मिलेगा पहले मैं, मैं आपको दिखा देता हूं। तो दोस्तों ब्रांड पॉइंट से आपको रिवॉर्ड मिलेंगे, देख सकते हैं आप लोग ब्रांड पॉइंट पे क्लिक करके हर सेक्शन में आपको अलग रिवॉर्ड मिलेंगे। आपको हर सेक्शन में जाना है और ब्रांड पॉइंट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको देखिए ब्रांड पॉइंट से अलग-अलग रिवॉर्ड दिखा रहा होगा हर एक सेक्शन में, एंजेलिक में अलग, सिलेक्टेड में अलग। यहाँ पे आप लोग साइड में जो ब्रांड पॉइंट लिखा हुआ है उस पे जब आप क्लिक करोगे तो आपको दिखाएगा कि क्या रिवॉर्ड मिल रहा है। तो देख सकते हैं आप लोग 200 ब्रांड पॉइंट से आपको सर्फबोर्ड, 1000 ब्रांड पॉइंट से आपको ग्लू वॉल की स्किन मिल रही है। ये है सेलेक्टेड में। अब लेकिन आप अलग में जाओगे, डेंशो में जाओगे तो आपको अलग रिवॉर्ड देखने को मिलेगा। तो हर एक सेक्शन में आपको अलग ब्रांड पॉइंट मिलेगा देखने को, हर सेक्शन का ब्रांड पॉइंट अलग होगा और आपको ब्रांड पॉइंट मिलेंगे कैसे अब मैं आपको वो बताता हूं। तो दोस्तों आपको जिस भी सेक्शन का ब्रांड पॉइंट चाहिए वह उस सेक्शन में जो आइटम या बंडल वहां पे दिया गया है उसको आपको परचेस करना पड़ेगा। आप जब उस बंडल्स को परचेस करोगे, वो किसी इवेंट में आएगा, उस बंडल्स को आप निकालोगे तब आपको ब्रांड पॉइंट मिलेगा। तो ब्रांड पॉइंट आपको कैसे मिलेगा मैं एक बार और बता देता हूं, तो क्लियर कर देता हूं बिल्कुल। तो आप लोग मान लीजिए कि आप सेलेक्टेड सेक्शन में गए और आपको ये नियॉन क्रिमिनल आपके पास है या आपने निकाला है, ये जो नया वाला घोस्ट क्रिमिनल है या नियॉन क्रिमिनल, तो उसके बदले आपको 120 ब्रांड पॉइंट मिलेगा। तो ब्रांड पॉइंट से आपको बंडल नहीं मिलेगा, ब्रांड पॉइंट से आपको मिलेंगे छोटे मोटे रिवॉर्ड और ब्रांड पॉइंट बंडल लेने से मिलेगा।